अस्सलाम वालेकुम, मैं homoeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन AETHUSA है। आज मैं आपको इस मेडिसिन के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी कि क्लिनिकली हम इस दवा को कहाँ इस्तेमाल करते हैं। इस दवा का ख़ास असर जो है हमारे दिमाग और हमारे nervoussystem के ऊपर है, और इसके साथ अगर मैदे की ख़राबियाँ पाई जाती हैं, यानी हमारे मैदे और हमारे आंतों की ख़राबियाँ पाई जाती हैं, तो ये एक स्ट्रॉन्ग सिम्टम बन जाता है इस दवा के इस्तेमाल के लिए। फिर इस दवा का जो ख़ास असर है या इस दवा का जो ख़ास इस्तेमाल है वो शीरख़्वार बच्चों में किया जाता है। ऐसे बच्चे तो जो दांत निकालने के ज़माने में होते हैं, या ऐसे बच्चे जो डायरिया या हैज़ा का शिकार होते हैं, उनमें इस दवा का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। फिर इस दवा का ख़ास इस्तेमाल जो है वो गर्मियों में जो बच्चों को शिकायत होती हैं, जैसे गर्मियों में बच्चों को vomiting हो रही है या लूज़ मोशन लग रहे हैं, या गर्मियों में दांत निकलने के ज़माने में जो अवारिज़ आ रहे हैं, उसमें इस दवा का इस्तेमाल बहुत कामयाबी के साथ किया जाता है। इसका ये मतलब नहीं कि ये दवा सिर्फ बच्चों में इस्तेमाल होती है। अगर डायरिया के सिम्टम या हैज़ा की अलामात हमें बड़े बूढ़े लोगों में भी मिलती हैं तो वहाँ पर भी हम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। इस दवा का जो ख़ास असर है वो हमारे brain के ऊपर और हमारे nerves के ऊपर है। और इसके साथ जो है अगर साथ में आपको मैदे की अलामात मिलती हैं या आपको आंतों के हवाले से कोई मसाइल मिलते हैं तो हम AETHUSA को इस्तेमाल करते हैं। AETHUSA के दो की नोट्स हैं, यानी दो मेन करेक्टरिस्टिक्स हैं जिनको बुनियाद बनाकर आप इस दवा का इस्तेमाल कहीं भी किसी भी मर्ज़ में कर सकते हैं। एक इसका करेक्टरिस्टिक है वायलेंट। वायलेंट का लफ्ज़ वहाँ इस्तेमाल किया जाता है जब हमने किसी चीज़ में शिद्दत पैदा करनी हो और हमने शिद्दत बयान करनी हो तो हम वायलेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जैसे शदीद सर्दी, जैसे शदीद दर्द, बेकाबू किस्म के दर्द, यानी कि ये मैं वायलेंट मेडिसिन के हवाले से नहीं, मैं ओवरऑल आपको बता रही हूँ। तो AETHUSA में वायलेंट का लफ्ज़ जहाँ जहाँ आएगा, जिस जिस मर्ज़ के साथ आएगा, वहाँ वहाँ हमारी दवा ये AETHUSA बनना शुरू हो जाएगी। जैसे वायलेंट vomiting होती है, शदीद उल्टियाँ आती हैं, ना रुकने वाली उल्टियाँ, शदीद झटके लगते हैं, वायलेंट कन्वल्जन्स हैं, शदीद दर्दें आती हैं, शदीद हिज़यान होता है। तो देखिए जहाँ जहाँ वायलेंट का लफ्ज़ आ जाएगा, जहाँ जहाँ शदीद या शिद्दत का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, वहाँ हमारी दवाई जो है वो AETHUSA बन जाएगी। अब ये किसी भी मर्ज़ के साथ है, किसी भी मर्ज़ के साथ है, शदीद डायरिया हो गया, शदीद उल्टियाँ आ गई, शदीद चक्कर आ रहे हैं, शदीद दर्दें हो रही हैं, शदीद बदहज़मी हो गई है, कोई भी मसला आपके सामने आ रहा है और जिसको जब आप बयान कर रहे हैं तो आप साथ में लफ्ज़ शदीद इस्तेमाल कर रहे हैं या आप कह रहे हैं कि मर्ज़ में बड़ी ही शिद्दत पैदा हो जाती है, तो वहाँ पर हम AETHUSA का इस्तेमाल करते हैं। फिर दूसरा जो इसका की नोट सिम्टम है जिसकी बुनियाद पर डॉक्टर्स इसकी सिलेक्शन करते हैं, बच्चों में भी करते हैं, बड़ों में भी करते हैं, ख़ास तौर पर बच्चों में जब करते हैं इस दवा की सिलेक्शन, तो वो है कि इस दवा का पेशेंट, इस दवा का बच्चा किसी भी सूरत दूध को हज़म नहीं कर पाता, उसके अंदर ये एबिलिटी ही नहीं पाई जाती कि वो दूध को हज़म कर सके। आपने अक्सर सुना होगा कि डॉक्टर बच्चों के हवाले से कहते हैं कि इनके अंदर इंटॉलरेंस ऑफ लैक्टोज़ पाया जाता है, ये दूध को हज़म नहीं कर पाते, दूध को बर्दाश्त नहीं कर पाते, जैसे ही दूध पीते हैं वॉमिट कर देते हैं, दूध की वजह से इनको मुख्तलिफ मसाइल होते हैं, इनको डायरिया होता है, इनको उल्टियाँ आती हैं। तो अगर आपको ये सिम्टम बच्चों में मिले, आपको बड़ों में मिले, आपको बदहज़मी में मिले, आपको किसी भी मर्ज़ के साथ अगर मरीज़ ये आके कह दे कि डॉक्टर साहब मेरा दिल तो बहुत चाहता है कि मैं चाय पीऊँ या मेरा दिल चाहता है कि दूध की बनी हुई चीज़ें खाऊँ, जैसे खीर है, गजरेला है, सवैयाँ है, या दूध से कोई और हमारी मीठी चीज़ें बन रही हैं जैसे कस्टर्ड वगैरह बनता है, लेकिन मैं उसको हज़म नहीं कर पाता। जैसे ही मैं दूध या दूध से बनी हुई कोई भी चीज़ लेता हूँ मुझे फौरी तौर पर डायरिया हो जाता है या मुझे लूज़ मोशन आना शुरू हो जाते हैं। अब ये डायरिया और लूज़ मोशन दो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। लूज़ मोशन ये होता है कि आपको पखाना वैसे ही नरम आता है या दिन में आपको एक दो मोशन आ जाते हैं, नरम पखाना आ जाता है, तो आप उसे कहते हैं कि हमें लूज़ मोशन आ रहे हैं। डायरिया होता है जिसमें आपको बार बार वाशरूम जाना पड़ता है और आप रूटीन से हट कर कई दफ़ा बाथरूम जाते हैं और मोशन जो है वो पास करते हैं। फिर हैज़ा जो है वो उससे एक अगली स्टेज बन जाती है, उसमें फिर आपको vomiting भी होती है, बेतहाशा पखाने आते हैं, बेता ये नहीं कि ये जो शिद्दत का भी मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना, ये AETHUSA के लिए है कि अगर शदीद उल्टियाँ आ रही हैं और शदीद पखाने खारिज हो रहे हैं तो हमारी दवा AETHUSA बन जाती है। यानी इसमें भी जो लफ्ज़ मैं आपको, जो चीज़ मैं आपको समझाना चाह रही हूँ कि दूध के इस्तेमाल के बाद अगर आपको लूज़ मोशन आते हैं, अगर आपको डायरिया होता है, अगर आपको हैज़ा हो जाता है, आप पसंद तो करते हैं दूध या दूध से बनी हुई कोई चीज़ इस्तेमाल कर सके, लेकिन आपसे दूध हज़म नहीं होता, आप दूध को बर्दाश्त नहीं कर पाते, आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ जो हैं वो आपके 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 साथ चलने लगती हैं, तो वहाँ हम इंटॉलरेंस ऑफ मिल्क और जो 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 इनडाइजेशन ऑफ मिल्क है उसको ख़त्म करने के लिए हम AETHUSA का इस्तेमाल करवाते हैं। और ये चीज़ जो है, ये जो जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये चीज़ अगर बड़ों में पाई जा रही है, बच्चों में पाई जा रही है, नौजवानों में पाई जा रही है, मिडल एज लोगों में पाई जा रही है, अगर उनको दूध हज़म नहीं हो रहा, वो दूध बर्दाश्त नहीं कर पा रहे और दूध के इस्तेमाल से उनके तमाम अमराज बढ़ जाते हैं, यानी एक तो ये बर्दाश्त नहीं कर पाता, एक ये हज़म नहीं कर पाता, और दूसरा इसका करैक्टरिस्टिक क्या है, इसकी मोडेलिटी है कि तमाम की तमाम अलामात जो हैं वो दूध के इस्तेमाल से बदतर हो जाती हैं, बढ़ जाती हैं और मरीज़ जो है वो उसकी उसके मर्ज़ में जो है वो शिद्दत पैदा हो जाती है। तो इंटॉलरेंस ऑफ मिल्क और वायलेंट, ये दो लफ्ज़ जो हैं ये AETHUSA के की नोट सिम्टम हैं। इन दोनों की बुनियाद पर आप कहीं भी किसी भी मर्ज़ में आप इस दवा को इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चों में आपने अक्सर देखा होगा कि छोटे बच्चे जो है ना वो दूध हज़म नहीं कर पाते, इधर दूध पीते हैं उधर दूध फेंक देते हैं, फुटकी मिला दूध जो है वो फेंक देते हैं या कच्चा दूध जैसे पिया वैसे ही फेंक देते हैं। तो बच्चे जो दूध हज़म कर नहीं कर पाते, वहाँ पर भी उन बच्चों के लिए दूध के हज़म ना होने की बुनियाद पर या दूध के फेंकने की अलामत के ऊपर इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। तो दो चीज़ें आपने लाजमी याद रखनी है कि एक, इस दवा में शिद्दत बहुत ज़्यादा पाई जाती है, वायलेंट, वायलेंट के आगे आप कुछ भी लगा लीजिए, वायलेंट पेन्स हैं, वायलेंट डिलीरियम्स हैं, वायलेंट कन्वल्जन्स हैं, वायलेंट डायरिया है, वायलेंट वर्टिगो है, यानी कि चक्कर बहुत ज़्यादा आ रहा है, जहाँ जहाँ शदीद का लफ्ज़ आ रहा है वहाँ वहाँ हमारी दवा AETHUSA आ रही है। और उसके साथ जहाँ कहीं दूध से, दूध से बनी हुई चीज़ों से, दूध पीने से, चाहे चाय में डला हुआ है, ख़राबियाँ आ रही हैं, वहाँ हम अपनी इस दवा को इस्तेमाल करवाते हैं। फिर ये दवा सिर्फ बच्चों के दूध पीने के ज़माने में या उनके दांत निकलने के ज़माने के हवाले से इस्तेमाल नहीं होती है। अगर बच्चों में सूखापन पाया जाता है तो भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। अगर बच्चों में malnutrition पाया जाता है तो भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। और ये जो malnutrition है ये सिर्फ बच्चों के साथ मखसूस नहीं, ये इसमें लड़के लड़कियां भी शामिल हो सकते हैं कि किस कोई भी ऐसा शख्स जो जिसको प्रॉपर ग़िज़ा नहीं मिल रही, ग़िज़ा की कमी का शिकार है, तो वहाँ पर हम इस दवा को इस्तेमाल करवाते हैं। और बिल्कुल इसी तरह अगर ग़िज़ा जुज़्वे बदन नहीं बनती है तो भी हम इस दवा का इस्तेमाल करवाते हैं। बच्चों में चूँकि इस दवा का ख़ास असर बच्चों के ऊपर है और ये बच्चों को बहुत सूट करती है, तो बच्चों में अपना एक और जो अलामत पाई जाती है वो ये कि वो अपना सर जो है उसको सीधी हालत में या होल्ड नहीं कर पाते हैं। ये नॉर्मली हम लोग खड़े हैं तो हमारा सर भी सीधा खड़ा है, लेकिन ये क्या है कि ये इनमें कुव्वत की इतनी कमी पाई जाती है कि ये अपना सर सीधा नहीं रख सकते। और इसमें ये नहीं है कि इनको कोई मर्ज़ भी है, बग़ैर किसी वजह के ये अपना सर सीधा नहीं रख सकते। इनमें कुव्वत की इतनी कमी होती है कि ये सीधे खड़े नहीं हो सकते। और vomiting के बाद इनके अंदर इतनी कमज़ोरी पैदा हो जाती है, इतने निढाल हो जाते हैं कि जैसे ही वॉमिट करते हैं निढाल होकर फौरी तौर पर सो जाते हैं। एक बात तो आप सभी जानते हैं कि वॉमिट जो है ये कोई अच्छा अमल नहीं है, यानी कोई खुशगवार अमल नहीं है, इंतहाई तकलीफ़ देह अमल है। आपकी पूरी की बॉडी बॉडी जो है वो इसके दायरे में आ जाती है, आपका दिमाग की तरफ आपका प्रेशर चला जाता है, बाज़ औक़ात आपकी आंखों में से पानी बहना शुरू हो जाता है, आपका चेहरा सुर्ख हो जाता है और आपके नाक में से भी पानी बहना शुरू हो जाता है। तो ये एक तकलीफ़ देह अमल है। तो बच्चे जब वॉमिट करते हैं तो फिर वही बात यहाँ पे वायलेंट वॉमिट का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो बच्चे जब वॉमिट करते हैं तो वॉमिट करने के बाद वो इस हद तक निढाल हो जाते हैं कि फौरी तौर पर सो जाते हैं। फिर बच्चों में कमज़ोरी के साथ मिर्गी के दौरे पड़ने भी पाए जाते हैं और ये मिर्गी के दौरे बच्चों में भी पाए जाते हैं और बड़ों में भी पाए जाते हैं। और इसमें जो चीज़ें हमारे सामने आती हैं वो यही कि अंगूठे जो हैं वो अंदर की तरफ मुड़ जाते हैं और चेहरा सुर्ख हो जाता है, आंखें नीचे की तरफ उबल पड़ती हैं, प्यूपल जो है वो डायलेट हो जाते हैं, एक जगह पर फिक्स हो जाते हैं, मुंह में से झाग निकलना शुरू हो जाती है। तो epilepsy में जहां हम दूसरी अद्वियात को इस्तेमाल करते हैं वहाँ हम AETHUSA को भी इस्तेमाल करते हैं। इसकी बेसिक वजह यह है कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस दवा का जो ख़ास असर है वो हमारे nervoussystem के ऊपर और हमारे दिमाग के ऊपर है। और मिर्गी का जो मर्ज़ है वो हमारे ब्रेन से रिलेट करता है, यानी उसमें हमारा nervoussystem आ जाता है। तो लिहाजा ये मिर्गी की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवा है। अब मैं आपको बता दूं, nervoussystem के हवाले से मैं आपको बता दूं कि दो तीन इसके मेन करेक्टरिस्टिक सिम्टम हैं। वो ये कि बेतहाशा कमज़ोरी पाई जाती है, जिस्मानी भी और ज़हनी भी। निढाल होना पाया जाता है कि पेशेंट काम की ज़्यादती की वजह से निढाल हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, गनूदगी तारी होना शुरू हो जाती है और बेतहाशा बेतहाशा जिसको कहते हैं, यहाँ फिर वही वायलेंट का लफ्ज़ आएगा कि बेतहाशा प्रोस्ट्रेशन पाई जाती है। यानी निढाल होना इस कदर शदीद पाया जाता है कि पेशेंट जो है बाज़ बिल्कुल ही बेहिस हो जाता है, हरकत बेहिस हरकत हो जाता है, इवन बोल भी नहीं सकता है। तो आपने जब AETHUSA को याद रखना है तो आपने सिर्फ दो या तीन लफ्ज़ AETHUSA के लिए याद रखने हैं। एक आपने याद रखना है कि जहाँ कहीं वायलेंट आएगा वहाँ AETHUSA आएगी, जहाँ कहीं intolerance of milk, indigestion of milk आएगा, तमाम की तमाम इलामत दूध से भर रही हैं, वहाँ पर ये दवा जो है इस्तेमाल होगी। और जिस तरह मैंने आपको कहा कि बच्चों के ऊपर इस दवा का ख़ास असर है, तो शीर ख़ारगी के ज़माने में, शीर ख़ारगी का ज़माना वो होता है जब बच्चा दूध पीता है, यानी दो ढाई साल का ये आप कह लीजिए सारा अरसा होता है जिसमें बच्चा माँ का दूध पीता है या बाज़ार का दूध पीता है। वैसे तो आप सारी ज़िंदगी दूध पीते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ आपका मैदा, आपकी आंतें मजबूत होना शुरू हो जाती हैं, आप दूध को हज़म करना शुरू कर देते हैं। ये जो है ना ख़ास तौर पर इन्फेंट्स का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उनमें, और वो बच्चे जो दांत निकाल रहे होते हैं। अब देखिए ये भी सारा वही दो ढाई साल का अरसा बनता है जिसमें बच्चे दूध पीते हैं और दांत निकालते हैं। तो लिहाजा AETHUSA जो आपने इसके लिए याद रखने हैं दो लफ्ज़, वही एक वायलेंट और एक इंटॉलर टॉलरेंस ऑफ मिल्क आपने याद रखना है। अब ये वायलेंट का लफ्ज़ कहीं किसी भी जगह आ रहा है, इवन प्रेग्नेंट वुमेन जो है अगर उसको बहुत ज़्यादा उल्टियाँ आती हैं, जैसे कोई चीज़ खाती है बाहर निकाल देती है, तो जहाँ हम बहुत सारी दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, आप AETHUSA को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो लफ्ज़ों में ये दवाई मैं अगर समेट दूँ तो वो वायलेंट है और वर्स एवरी, जिसे कहते हैं ना each ailment worse from milk, तो ये AETHUSA है। पोटेंसी आप इसकी कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तमाम पोटेंसियाँ हैं इसकी, आप चाहे तो इसको थर्टी में इस्तेमाल कीजिए, टू हंड्रेड में, वो आपकी अपनी चॉइस है। शुक्रिया।